कि आज हम डिसकस करेंगे डिजिल कंप्यूटर के क्लासिफिकेशन को डिजिटल कंप्यूटर साइज की बेस्ट की उपर स्पीड के बेस्ट की उपर और प्रफॉर्मेस की बेस्ट की उपर या स्टोरेज की बेस्ट की उपर इसकी डिफरेंट टाइप्स हैं यह कि साइज में use कितना बड़ा है उसकी speed कितनी fast है यह कितनी slow है कि उसमें storage capacity कितनी use हुए है कितनी زیادہ है यह कितनी कम है उसकी base के उपर computer को different parts में difference عت digging क्मी केशन की गई है number one जो पहरी टाइब है वो है स्पर कंप्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प् वो है component नहीं है एक processor यूज़ नहीं होता उसके अंदर एक Mor practices नहीं लगा उता या एक ॉर्ण डिस्क नहीं लगे यूज नहीं होता उसके अंदर बहुत ज़्याधा त आदाद में processor और storage media और आस जुमारी RAM विगार बहुत बड़ी मिqदार ने बहुत बड़ी होते हैं यहीं कि बहुत ज़्यादा चुम्कि प्रोसेसर अगर ज्यादा होंगे सी प्यू अगर ज्यादा लगे होंगे तो डेफिनेटली काम यूति तीजी से होगा इस तरह आपने एक काम जो है दिया है एक स्टूडेंट को और वही एक काम अगर हम दें एक असाइन्मेट कर दें बीज स्टूडेंट को बीज स्टूडेंट उसको जल्ती सॉल्ब कर लेंगे वांस तो इसको टाइम ज़्यादा लगाएगा तो उसमें सीप्यू स्टूरेज बहुत ज्यादा होती है यह वह कंपुटर होते हैं जो के खास मकसद के लिए बनाए जाते हैं स्पैशल स्टूरेज के खास मकसद के लिए डिजाइन किया जाते हैं और उसी मकसद के लिए यहिघाते हें फर जंपर एठापेर केरी यूजे ब्रेम पर justification को एक सैकेंड के अंदर हमने प्रॉसस करना होता है इत्मी ज्यादा तदाद में हमने इन्सक्शन देनी होती है वहाँ वहाँ में सूपर केमिडर की जुरूट पड़ती है त्र वहाँ में भागी जो हमारे कमपुडर नहीं कर सकते यहाँ वह में ट्रिलियन । आप इंस्ट्रेंशन को एक सैंके कर वाना होता है ये sä Ecstasy Crowd let द organization in the presentation बहुत हैं ऀंसकी अगर पराइस की बात करें तो बहुत ही expensive है most expensive computer जो है in the world वो super computer है super computer की prices बहुत ज्यादा है 50 million dollar सक इनकी prices है इसके अंदर क्योंकि wiring के एक जाल बिचा होता है इसलिए ये बहुत ज्यादा electricity भी consume करते है millions के हिसाब से electricity consume करते हैं अगर एक आम हमारा जो micro computer होता है जो हमारा एक laptop है उसके speed और इसकी speed को आप इस तरह समझ जाए कि हमारे micro computer है हमारा जो laptop है इन से 50,000 times faster होता है micro computer इसनी ज्यादा तेजी से process करता है instruction को जो super computer होता है तो यह था the super computer जोके size में बहुत बड़ा होता है इसकी capacity बहुत ज़्यादा होती है जिसके अंदर रेम बहुत ज़्यादा पादाद मे लगी होती है CPU बहुत ज़्यादा लेगे होते हैं जिन जिन के अदर processing capability बहुत ज़्यादा होती है ट्रिलियन्स के साथ से इंस्रक्शन को प्रॉसेस करते हैं या लार्ज साथ लिबॉर्टरी या रिसार्ज लिबॉर्टरी के अंदर यूज चैते हैं एक सकन्द चैंड thinkers कि is special purpose है weather forecasting भी यूज हो सकते हैं इसके लबाइआ जो prices होते ह Ideal d is worth 100 milion dollars होती है वाइरिंग के एक्जाल बिचा होता है जिसकी वज़े से बहुत ज़्यादा electricity कंज्यूम करते है इसकी जो speed आम जो computer है हमारे micro computer 50,000 times faster होते है ये computer, super computer उसके बाद है जी main frame computer size में super computer से size में थोड़ा छोटा performance से super से कम memory में super computer से कम processing में super computer से जो कम computer और micro से बहुत ज़्यादा जो computer है वो main frame computer होता है main frame computer जो है वो second most expensive computer है most super computer के बाद जो most expensive computer है most powerful है largest है size ज़्यादा लेता है space ज़्यादा लेता है वो main frame computer है stock exchange और banks के अंदर या hospital के अंदर या airline company जो है वहाँ पर ये main frame computer यूज किया जाता है billions के हिसाब से एक second के अंदर instruction को process करते हैं यहां पर करते हैं इस ज़्यादा यहांपे हम ने एक सेक्ड में बिल्याचर क्टे के अंदर का इसक्टे को process कर सकते हैं है जो हमारे एट्यएम मशीन है वह भी वन अफ था टाइप और सुपर जाता है वह हैं क्या हुआ सूपरकेमपुअजिडर से कमज लखता लगिन माईट्रों سंफह कं मरणा कोarat है कै कि सूपरकेमपुअजिडर्ट से कम cervix JEFF होता है लेकिन माईट्रों configurable इसे वह भी सब्सक्राइद है अधार का बात करें तो उससे सुपरकेमपुअजिडर्ट तो memory storage capacity कम होती है लेकिन हमारे जो micro computer है उन से इसकी जो performance है इसकी memory है बहुत ज्यादा होती है चाए वो storage है चाए वो primary storage है या स्केंडर storage है तो after super computer जो expensive computer होते हैं वो mainframe computer होते हैं एक room जितनी जगा consume करते हैं mainframe computer autistic चाएज क्योंक्योंक्यों क्योंक्योंटर el colectices की होते हैं और size में च्चोटे होते हैं या ओक reset की ओपर आ सकते हैं या आपके हाथ की हसले की पर आ सकते हैं या pocket आसकते अधिमिए सैजलिप करें एंदर ये सब्सक्राइब देखेंज फिर फियुक्त हैं नित्रॉफ यूरोज पर नहीं है वो की देस्कोर को णुली जो आपने अफैश के नहीं के सीरे आपाइफ यूज ने से तो माइक्रों कंपूटर वाले के अंदर जितनी भी माइक्रों कंपूटर की टाइप्स हैं डेस्क्टाप है नोट बुक है या लैप्टाप है या मुबाइल फोन्स है यह सारे जो है माइक्रों कंपूटर की काटेगरी में आते हैं लेकिन यह जो computer हैं यह size में बहुत चोटे होते हैं mainframe और super computer से size में बहुत चोटे होते हैं processing power बहुत कम होती है general purpose computer होते हैं हम different purposes के लिए इनको use करते हैं तो desktop computer वो computer होते हैं जो के हमारे desk की उपर आते हैं चाहे वो tower casing में है या चाहे के जिसकी उपर हमारा monitor हम रखते हैं दो केसिंग होती है desktop में एक tower casing होती है में हमारे system unit पड़ा होता है साथ monitor रगा होता है एक होता है system unit को हम नीचे system unit पड़ा होता है उसकी उपर monitor रख देते हैं तो केसिंग होती है desktop computer के उसके बाद जी notebook computer साइज में छोटे होते हैं डेस्क्राप से साइज में छोटे होते हैं और weight बहुत काम होता है notebook computers को carry करना बहुत easy है portable होते हैं एक जगह से दूसरी जगह आप इनको easy लेके जा सकते हैं अपने bag में डालें और लेके जा सकते हैं desktop computers को carry करना बहुत मुश्कल है business purpose के लिए यूज किया जाता है student को assignment बनाने के लिए यूज करते हैं उसके बाद है जी laptop computers अगली केड़गरी है digital computer sorry micro computer की laptop computer laptop computers होते हैं वो size में छोटे होते हैं इनका भी जो weight होता है वो कम होता है बहुत ही popular है popular computers है अब laptop और notebook में क्या फार्क है laptop नोट्बुक से size में थोड़ा सा बड़ा होता है नोट्बुक के अंदर जो DVD ड्राइब है वो यूज नहीं होती वो DVD ड्राइब नहीं होती जितनी इंस्तालेक्शन होती है वो सारी USB के जरीए करने पढ़ती है जबके हमारेकिन size बहुत चोटा होता है लटाप की निसपश्ट पर देखा जाए तो बहुत ही छोटा होता है लटाप से और जो चैनल को करना एक जगर से बढ़ा जाना तो ब brack zalने के प्रोजेक्ट वहरा बनाने के लिए उसके बाद पाउम कंप्यूटर माइक्रों कंप्यूटर की यह कटेगरी जिसको पाउम कंप्यूटर कहा जाता है यह साइज में बहुत ही छोटे होते हैं यह ऐतिने जोटे होते हैं जिस तरह हाथ एक हाथ में आसकते हैं हमारे हाथ में जो प्रड़ आते हैं वह पॉर्म टॉटरисл केना वसके जो हरे गाते हैं वो पाम काईगर्ड लो इनके स्मार्ड पॉन होती है जिसको टैच करते हैं जिसकी मदद से हम जो है वो जितने भी डाटा इसके अंदर इंपुट करते हैं प्रोसेसिंग करवाते हैं इंस्ट्रक्शन देते हैं हमारे जो अंड्राइट फूंज है यह सारे पाहम काप क्विटर्स की केटेगरी में आते हैं यह था आज का टोपिक क्लासिफिकेशन आप डिजिटल कंप्यूटर